Hello friends, welcome to Student Go. Bharat में Teaching को एक बहुत ही अच्छा प्रोफेशन माना जाता है और इसमें करियर ग्रोथ भी बहुत ही अच्छा है। तो क्या आप एक Government Teacher बनना चाहते हैं और गवर्नमेंट स्कूल में Teaching करना चाहते हैं और आपको Teaching कोर्सेज़ के बारे में कुछ ज़्यादा जानकारी नहीं है, आप नहीं जानते हैं कि आपको किस class का टीचर बनने के लिए कौन सा कोर्स करना चाहिए, कौन सा कोर्स आपके लिए बेटर होगा, तो यदि आपको ये सब जानकारी नहीं है तो आपको बिल्कुल भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, because इस वीडियो में हम आपको एक Government Teacher बनने का पूरा प्रोसेस बताने वाले हैं। तो आप इस वीडियो को शुरू से अंत तक ज़रूर देखिएगा। आपके लिए एज अ टीचर कौन सा कोर्स सबसे बढ़िया होगा ये हम आपको इसी वीडियो में बताने वाले हैं। Teaching के 3 लेवल डिफाइन किए गए हैं। सबसे पहला है पीआरटी मीन्स प्राइमरी टीचर्स, दूसरा लेवल है टीजीटी यानी कि trained graduate teachers, and third level है PGT means post graduate teacher. और हर एक लेवल के हिसाब से आपके पास अलग-अलग शैक्षिक योग्यताएं होनी चाहिए। तो ये आप पे डिपेंड करता है कि आप इन तीनों में से किस लेवल के टीचर बनना चाहते हैं, उसी के हिसाब से आपके पास एलिजिबिलिटी होनी चाहिए, कोर्स होना चाहिए। तो देखिए, सबसे पहले जो पीआरटी लेवल है इसे प्राइमरी कहते हैं, टीजीटी लेवल को एलिमेंट्री कहते हैं और पीजीटी को इंटर कॉलेजिएट कहते हैं। अब हम जानते हैं इन तीनों लेवल के डिफरेंसेस के बारे में। एक एक करके हम तीनों लेवल के बारे में बात करेंगे। तीनों लेवल में क्या-क्या अंतर है ये हमें खुद ब खुद मालूम हो जाएगा। तो सबसे पहले हम बात करते हैं पीआरटी लेवल के टीचर्स के बारे में। प्राइमरी टीचर्स कौन से होते हैं? जो टीचर्स Class 1 से क्लास 5 तक के students को पढ़ाते हैं वो प्राइमरी टीचर्स होते हैं। और एक प्राइमरी टीचर्स बनने के लिए हमारे पास क्या-क्या योग्यताएं होनी चाहिए इसी के बारे में हम बात करते हैं। तो यहाँ पर दिया हुआ है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। यहाँ पर आपको कई सारे एलिजिबिलिटी बताए जाएंगे, उनमें से कोई भी एक एलिजिबिलिटी आपके पास होनी चाहिए। सबसे पहले है twelfth with fifty percent plus two year diploma in elementary education, means आपको ट्वेल्थ पास होना है फिफ्टी परसेंट मार्क्स के साथ, और साथ ही में आपके पास एलिमेंट्री एजुकेशन का दो साल का डिप्लोमा भी होना चाहिए। अगर आपके पास ये क्वालिफिकेशन नहीं है तो इसके बाद आपके पास दूसरा ऑप्शन भी है दूसरे क्वालिफिकेशन का, जो कि यहाँ पर दिया हुआ है twelfth with fifty percent plus N T T, यानी कि इसमें भी आपको ट्वेल्थ पास होना ज़रूरी है फिफ्टी परसेंट मार्क्स के साथ। एन टी टी जो है ये नर्सरी टीचर ट्रेनिंग प्रोग्राम है, तो आपके पास एक साल का डिप्लोमा होना चाहिए नर्सरी टीचिंग ट्रेनिंग प्रोग्राम में।
और तीसरा एलिजिबिलिटी दिया है इसमें twelfth with fifty percent plus two year diploma in special education. Twelfth pass होना आपको ज़रूरी है इसमें भी फिफ्टी परसेंट मार्क्स के साथ, और साथ ही में आपके पास स्पेशल एजुकेशन में दो साल का डिप्लोमा भी होना चाहिए। नेक्स्ट है twelfth with fifty percent plus four year B L Ed. इसमें भी आपको ट्वेल्थ पास होना ज़रूरी है विद फिफ्टी परसेंट प्लस चार साल का बी एल एड डिग्री होना चाहिए। इसके बाद है graduation with fifty percent plus B Ed. किसी भी स्ट्रीम से आपको ग्रेजुएट होना ज़रूरी है, मार्क्स आपके फिफ्टी परसेंट होने चाहिए ग्रेजुएशन में, और साथ ही में आपने बी एड कोर्स पूरा किया हो। तो यहाँ पर पांच क्वालिफिकेशन बताई गई है, आप ध्यान से देख सकते हैं। इन पांचों में से कोई भी एक क्वालिफिकेशन आपके पास होनी चाहिए। एक मतलब आपको पूरी एक क्वालिफिकेशन, जैसे कि अगर आप ट्वेल्थ पास हैं तो इन चारों में आप देखेंगे, इन चारों में ही ट्वेल्थ पास विद फिफ्टी परसेंट, ये चीज़ बिल्कुल कॉमन है। तो अगर आप ट्वेल्थ पास हैं और आपके पास दो साल का स्पेशल एजुकेशन का डिप्लोमा है तो आप अप्लाई कर सकते हैं पीआरटी टीचर्स के लिए। लेकिन मान लीजिए आपके पास दो साल का स्पेशल एजुकेशन में डिप्लोमा नहीं है, इसकी जगह आपने एनटीटी किया हुआ है एक साल का, तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। या फिर दो साल का एलिमेंट्री एजुकेशन का डिप्लोमा है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। और फिर जो स्टूडेंट ट्वेल्थ भी पास कर चुके हैं, उन्होंने ग्रेजुएशन भी कर लिया है और ग्रेजुएशन के साथ साथ उन्होंने बीएड भी करा हुआ है, तो ऐसे स्टूडेंट्स भी पीआरटी टीचर्स के लिए एलिजिबल होते हैं। इसके बाद हम इसके और भी डिटेल्स देख लेते हैं। जैसे Teaching लेवल जो होता है पीआरटी टीचर्स का, ये तो मैंने आपको बता ही दिया कि ये फर्स्ट से फिफ्थ class तक के students को पढ़ाते हैं। और आपके पास कोई भी एक सर्टिफिकेट होना ज़रूरी है पीआरटी टीचर्स बनने के लिए। सीटीईटी का सर्टिफिकेट होना चाहिए या फिर स्टेट टीईटी का सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए। अब ये डिपेंड करता है कि आप जिस गवर्नमेंट स्कूल में Teaching करना चाहते हैं वो अगर स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा हैंडल किया जाता है, यानी कि वो स्कूल अगर स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा रन किया जाता है, तो वहाँ पर आपका जो TET का सर्टिफिकेट होगा वो लगेगा। लेकिन अगर आप किसी ऐसे गवर्नमेंट स्कूल में पीआरटी टीचर बनना चाहते हैं जो सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा रन किया जाता है, तो वहाँ पर आपको सीटीईटी का सर्टिफिकेट देना होगा। और इनमें भी मैं आपको बता दूं, जो सीटीईटी होता है इसमें दो एग्ज़ाम होते हैं, paper first and paper second. Same इसी तरीके से स्टेट टीईटी में भी दो एग्ज़ाम होते हैं, paper first and paper second. लेकिन जो पीआरटी टीचर्स बनने के लिए ज़रूरी होता है वो आपको पेपर फर्स्ट का एग्ज़ाम देना ज़रूरी होता है। अगर आपने पेपर फर्स्ट का एग्ज़ाम दे रखा है और आपके पास सर्टिफिकेट है तो आप इसके लिए एलिजिबल होते हैं। आपको दोनों एग्ज़ाम देने की ज़रूरत नहीं होती, आपको सिर्फ पेपर फर्स्ट देना होगा, सीटीईटी का भी पेपर फर्स्ट और स्टेट टीईटी का भी पेपर फर्स्ट। अब ये आप पे डिपेंड करता है कि आप किस टाइप के गवर्नमेंट स्कूल में Teaching करने वाले हैं, जो स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा रन किया जाता है या फिर जो सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा रन किया जाता है।
इसके अलावा अगर आप सी टी ई टी या फिर स्टेट टी ई टी के बारे में ज़्यादा नहीं जानते हैं तो यहाँ पर आई बटन में एक वीडियो की लिंक आ रही होगी, आप उसे देख सकते हैं और इस वीडियो की लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दूँगी, जिसमें हमने पहले बताया था कि सी टी ई टी क्या होता है और स्टेट टी ई टी क्या होता है। ये आपके लिए जानना ज़रूरी है, आप नहीं जानते हैं तो उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसके बारे में और जानकारी देखते हैं। इसमें दी गई है एज लिमिट। पीआरटी टीचर के लिए मैक्सिमम एज लिमिट थर्टी ईयर्स है और अगर वही कोई कैंडिडेट ओबीसी से बिलोंग करता है, ओबीसी अगर कैटेगरी है उसकी, तो उसे तीन साल का रिलैक्सेशन मिलता है। ओबीसी के बाद आते हैं एससी एसटी कैटेगरी के स्टूडेंट। तो एससी एसटी वालों को फाइव इयर्स का रिलैक्सेशन मिलता है और जो वुमेन कैंडिडेट्स होते हैं, यानी कि जो भी फीमेल कैंडिडेट होते हैं, चाहे वो किसी भी कैटेगरी के हो, उन्हें टेन ईयर्स का रिलैक्सेशन मिलता है। फिर बात करते हैं फिजिकली हैंडीकेप्ड। कोई भी कैंडिडेट किसी तरीके से अगर फिजिकली हैंडीकेप्ड है तो उन्हें फाइव इयर्स का रिलैक्सेशन मिलता है। अब हम जानते हैं जो एक्स सर्विस मैन होते हैं, अगर कोई एक्स सर्विस मैन है और वो जनरल कैटेगरी के हैं तो उन्हें फाइव इयर्स का रिलैक्सेशन मिलेगा इसमें। और वहीं अगर ex service man OBC category के हैं तो उन्हें एट इयर्स का रिलैक्सेशन मिलता है। And S C S T category के अगर एक्स सर्विस मैन है तो उन्हें टेन ईयर्स का रिलैक्सेशन मिलता है। तो I hope आपको एज लिमिट के बारे में तो पूरा पता चल गया होगा किसके लिए कितनी छूट दी गई है एज लिमिट में। अब हम आगे बढ़ते हैं और इसकी और डिटेल्स देखते हैं। मैक्सिमम एज लिमिट के बाद यहाँ पर दिया गया है proficiency to teach through Hindi and English medium. आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज आना ज़रूरी है, दोनों लैंग्वेज में ही आपको Teaching करनी होती है। इसके बाद है पे बैंड, यानी कि आपको कितनी सैलरी मिलेगी अगर आप एक पीआरटी टीचर बनते हैं। तो इसकी सैलरी दी गई है नाइन थाउजेंड थ्री हंड्रेड से थर्टी फोर थाउजेंड एट हंड्रेड तक और साथ में आपका जो ग्रेड पे है ये फोर्टी टू हंड्रेड का है, यानी कि फोर थाउजेंड टू हंड्रेड का आपका ग्रेड पे है। और एक पीआरटी टीचर्स को ऑलमोस्ट सभी सब्जेक्ट पढ़ाने होते हैं। अब हम आगे बढ़ते हैं और जानते हैं इसके लेवल सेकेंड के बारे में, जो Teaching का लेवल सेकेंड डिफाइन किया गया है, जिसे टीजीटी कहते हैं, यानी कि ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर। तो टीजीटी लेवल के टीचर्स कौन से होते हैं? जो टीचर्स क्लास सिक्स से लेकर के क्लास टेन तक के students को पढ़ाते हैं वो टीजीटी टीचर्स होते हैं। तो चलिए जानते हैं एक टीजीटी टीचर बनने के लिए हमारे पास क्या क्वालिफिकेशन होनी चाहिए। तो यहाँ दिया गया है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में graduation in any stream plus BEd. आपको किसी भी स्ट्रीम से ग्रेजुएट होना ज़रूरी है, प्लस आपने साथ में बीएड की डिग्री भी करी हो, तभी आप इसके लिए एलिजिबल होते हैं। अब हम थोड़ा डिटेल में बात कर लेते हैं ग्रेजुएशन की डिग्री के बारे में। जैसे कि मैंने आपको बताया कि पीआरटी में जो टीचर्स होते हैं उन्हें सारे ही सब्जेक्ट पढ़ाने होते हैं, लेकिन जो टीजीटी में टीचर्स होते हैं उन्हें कोई एक स्पेसिफिक सब्जेक्ट पढ़ाना होता है। तो जो स्पेसिफिक सब्जेक्ट आप पढ़ाना चाहते हैं उसी के अकॉर्डिंग आपकी क्वालिफिकेशन होनी चाहिए। जैसे कि मान लीजिए आपको Teaching करनी है कंप्यूटर साइंस सब्जेक्ट की, तो आपकी जो ग्रेजुएशन की क्वालिफिकेशन होनी चाहिए वो कंप्यूटर साइंस से रिलेटेड होनी चाहिए, तभी आप कंप्यूटर साइंस पढ़ाने के लिए eligible होंगे। तो जिस सब्जेक्ट के आपको टीचर बनना है वो सब्जेक्ट आपके ग्रेजुएशन में होना ज़रूरी है। इसके बाद नेक्स्ट चीज़ दी गई है सी टी ई टी और स्टेट टी ई टी सर्टिफिकेशन। जो टी जी टी टीचर्स होते हैं इनके लिए भी सर्टिफिकेशन होना ज़रूरी है। आपके पास भी सी टी ई टी या फिर स्टेट टी ई टी का सर्टिफिकेट होना चाहिए और इसमें आपके पास पेपर सेकंड का सर्टिफिकेट होना चाहिए। जैसे मैंने आपको बताया था पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड दो लेवल होते हैं, सी टी ई टी में भी और टी ई टी में भी। तो आपके पास अगर आप टी जी टी टीचर्स बनना चाहते हैं तो आपके पास पेपर सेकंड का सर्टिफिकेशन होना चाहिए, आपको पेपर सेकंड क्वालिफाई करना होगा। इसके बाद दिया गया है टीचिंग लेवल। तो टीचिंग लेवल हमने जान लिया कि जो टीजीटी टीचर्स होते हैं वो सिक्स से टेंथ तक के students को पढ़ाते हैं और इसमें मैक्सिमम एज है थर्टी फाइव ईयर्स की। और जो ओबीसी स्टूडेंट होते हैं उन्हें थ्री इयर्स का रिलैक्सेशन मिलता है। S C S T category के students को फाइव इयर्स का रिलैक्सेशन मिलता है और जो भी फीमेल्स कैंडिडेट होते हैं चाहे वो किसी भी कैटेगरी के हों उन्हें टेन इयर्स का रिलैक्सेशन मिलता है। और इसमें आपको बेसिक कंप्यूटर आना भी ज़रूरी है और इसके लिए भी आपको हिंदी एंड इंग्लिश दोनों लैंग्वेज आनी चाहिए, दोनों ही लैंग्वेज के थ्रू आपको टीचिंग करनी होगी। और इसका जो पेमेंट है मीन्स सैलरी जो इसकी है वो है नाइन थाउजेंड थ्री हंड्रेड से लेकर के थर्टी फोर थाउजेंड एट हंड्रेड तक और इसका ग्रेड पे है फोर थाउजेंड सिक्स हंड्रेड का। और एक सबसे ज़रूरी बात, जो भी students ग्रेजुएशन अपीयरिंग students हैं वो इसके लिए eligible नहीं होते हैं। जब आप ग्रेजुएशन के एग्ज़ाम दे देते हैं, आपका रिज़ल्ट आ जाता है, उसके बाद ही आप टीजीटी के लिए eligible होते हैं। उससे पहले आप ग्रेजुएट नहीं कहलाते हैं, इसीलिए आप टीजीटी के लिए भी eligible नहीं होते हैं। और जो students ग्रेजुएशन का एग्ज़ाम दे चुके हैं लेकिन अभी तक उनका रिज़ल्ट नहीं आया है वो भी इसके लिए eligible नहीं होते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, इसके और डिटेल्स देखते हैं। जो टीजीटी टीचर्स होते हैं, जैसा कि मैंने आपको बताया कि उन्हें कोई भी एक स्पेसिफिक सब्जेक्ट पढ़ाना होता है, तो इनमें सब्जेक्ट के क्या-क्या ऑप्शंस होते हैं वो आप देख सकते हैं यहाँ पर। सबसे पहले है math, geography, science, English, history, economics और रीजनल लैंग्वेजेस। तो ये सब्जेक्ट होते हैं जो टीजीटी टीचर्स पढ़ा सकते हैं। तो चलिए इसके बाद आगे बढ़ते हैं और अब हम जान लेते हैं pgt टीचर्स के बारे में, यानी कि post graduate teachers. PGT level के टीचर्स सिर्फ क्लास इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ को पढ़ाते हैं। ये मैंने कई बार कमेंट देखा था, कुछ students ने पूछा था कि क्लास इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ के टीचर बनने के लिए हमें क्या करना होगा। तो अब आप यहाँ पे ध्यान से देख लीजिएगा, क्लास इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ के जो टीचर्स होते हैं उन्हें pgt कहते हैं। तो pgt बनने के लिए क्या एलिजिबिलिटी होनी चाहिए, उस एलिजिबिलिटी को आप ध्यान से देखिएगा, आपको पता चल जाएगा कि कौन सा कोर्स आपको करना ज़रूरी है इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ के टीचर बनने के लिए। तो चलिए देखते हैं इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया।
एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में दिया गया है पोस्ट ग्रेजुएशन प्लस बीएड। आपको पोस्ट ग्रेजुएट होना ज़रूरी है, साथ में आपके पास बीएड की भी डिग्री होनी चाहिए। इसके बाद दिया गया है सर्टिफिकेट्स नॉट रिक्वायर्ड, यानी कि जो pgt टीचर्स होते हैं उनके लिए सर्टिफिकेशंस रिक्वायर्ड नहीं है। उन्होंने सी TET दिया हो या फिर ना दिया हो, या फिर स्टेट टीईटी एग्ज़ाम दिया हो या ना दिया हो, ये कोई मैटर नहीं करता, इसमें आपका सर्टिफिकेशन का ज़रूरत नहीं पड़ता। तीसरी चीज़ है इसका जो टीचिंग लेवल है ये तो मैंने बता ही दिया, इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ क्लास है। और maximum age limit, PGT teacher बनने के लिए मैक्सिमम एज लिमिट फोर्टी ईयर्स है। और इसमें भी एज रिलैक्सेशन बिल्कुल पहले की तरह सेम है। जो S C S T students होते हैं उन्हें फाइव इयर्स का रिलैक्सेशन मिलता है, ओबीसी कैटेगरी के students को थ्री इयर्स का रिलैक्सेशन मिलता है। इसमें भी आपको हिंदी एंड इंग्लिश दोनों लैंग्वेजेस का आना ज़रूरी है। और इसका पेमेंट दिया गया है नाइन थाउजेंड थ्री हंड्रेड से लेकर के thirty four thousand eight hundred तक, और इसका ग्रेड पे है फोर थाउजेंड एट हंड्रेड। आपने एक चीज़ नोटिस की होगी जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया, post graduation plus BEd, masters degree आपके पास होनी चाहिए, साथ में बीएड की डिग्री भी होनी चाहिए। तो ये जो पोस्ट ग्रेजुएशन की डिग्री है इसके बारे में हम थोड़ा डिटेल में बात कर लेते हैं। तो चलिए जानते हैं पोस्ट ग्रेजुएशन डिग्री के बारे में। पोस्ट ग्रेजुएशन में अगर आपने एमए किया हो इंग्लिश से, फिजिक्स से, हिंदी से, या फिर केमिस्ट्री से, या मैथमेटिक्स से, economics, history, geography, commerce, biology और फिजिक्स, या फिर अदर यानी कि और भी बाकी जो सब्जेक्ट होते हैं उनमें से किसी सब्जेक्ट से आपने एमए किया हो और आपके पास एमए में 55% मार्क्स हैं, साथ में आपने बीएड या फिर बीएड के इक्विवेलेंट कोई डिग्री की है, तो आप इसके लिए एलिजिबल होते हैं। और यहाँ पर जितने भी अभी क्वालिफिकेशन बताए जाएंगे इनमें से आपके पास कोई भी एक क्वालिफिकेशन होना चाहिए। जैसे कि अगर आपने एमए इंग्लिश किया है और साथ में बीएड किया है तो आप इसके लिए एलिजिबल है, या फिर आपने एमए फिजिक्स किया है साथ में बीएड किया है तो भी आप इसके लिए एलिजिबल होते हैं। सेकेंड जो है इसका क्वालिफिकेशन ये है, major subject of PG must be a subject in graduation and having BEd MEd degree with a minimum of 55% marks. जिस मेजर सब्जेक्ट से आपने पोस्ट ग्रेजुएशन किया है वो सब्जेक्ट आपके ग्रेजुएशन में भी होना चाहिए, और आपका जो बीएड हो या फिर आपने बीएड के साथ साथ एमएड भी कर रखा हो तो आपके पास मार्क्स 55% होने चाहिए बीएड या फिर एमएड में। इसके बाद तीसरी चीज़ है two years integrated post graduate MSc course of regional college of education of NCERT in the concern subject plus BEd. आपने अगर दो साल का एमएससी का कोर्स कर रखा है साथ में आपने बीएड भी करा है तब भी आप इसके लिए एलिजिबल होते हैं। जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि आपके पास पोस्ट ग्रेजुएशन प्लस बीएड होना चाहिए, तो अगर आपने पोस्ट ग्रेजुएशन में एमएससी की डिग्री की है तब भी आप इसके लिए एलिजिबल होते हैं, साथ में आपके पास बीएड होना चाहिए।
तो इन तीनों में से कोई एक क्वालिफिकेशन आपके पास होनी चाहिए। इन तीनों में से अगर एक भी क्वालिफिकेशन नहीं है तो आपके पास और भी ऑप्शन होते हैं। तो चलिए उन ऑप्शंस को देख लेते हैं। यहाँ पर दिया गया है मास्टर डिग्री प्लस डिग्री या फिर डिप्लोमा इन ट्रेनिंग या फिर एजुकेशन। मास्टर डिग्री तो आपके पास होना ही चाहिए, इसके साथ साथ ट्रेनिंग या फिर एजुकेशन में आपके पास डिग्री या फिर डिप्लोमा होना चाहिए, तब आप एलिजिबल होते हैं। कोई ऐसा स्टूडेंट जिसके पास सिर्फ मास्टर्स डिग्री है, मास्टर डिग्री के अलावा उन्होंने कुछ भी नहीं कर रखा आगे, तो क्या ऐसे स्टूडेंट्स एलिजिबल होते हैं? तो उनके लिए भी कुछ ऑप्शंस होते हैं, जैसे कि पीएचडी की डिग्री है तो वो एलिजिबल होते हैं pgt टीचर्स बनने के लिए। और फिर इसके बाद आता है twelfth plus graduation plus PG with first division. अगर आपने ट्वेल्थ भी कर रखा है और आपने ग्रेजुएशन भी कर रखा है, साथ में अगर आपने पोस्ट ग्रेजुएशन फर्स्ट डिवीज़न के साथ किया है तो आप इसके लिए एलिजिबल होते हैं। अगर आपने बीएड वगैरह नहीं कर रखा, आपने पीएचडी भी नहीं कर रखी है, तो आपके पास ये क्वालिफिकेशन होनी चाहिए ट्वेल्थ ग्रेजुएशन और PG with first division. First division से आपको पोस्ट ग्रेजुएट होना ज़रूरी है। फर्स्ट डिवीज़न वो स्टूडेंट होते हैं जिन्होंने पोस्ट ग्रेजुएशन में सिक्सटी परसेंट से अबव हासिल किया हो। तो अगर आपके पोस्ट ग्रेजुएशन में सिक्सटी परसेंट से अबव मार्क्स हैं तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं विदाउट एनी बीएड और पीएचडी। तो आप देख सकते हैं आपके पास कितने सारे ऑप्शन हैं। अगर आपके पास ये क्वालिफिकेशन नहीं है तो ये क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, ये भी नहीं है तो आपके पास तीसरी क्वालिफिकेशन होनी चाहिए। इनमें से कोई भी क्वालिफिकेशन आपके पास नहीं है तो इससे पहले भी मैंने आपको पूरी लिस्ट दिखाई है क्वालिफिकेशन की, इनमें से तो कोई क्वालिफिकेशन आपके पास होगी। तो अब तक आपको मैंने सारे ही क्वालिफिकेशन बता दिए कि एक pgt teacher बनने के लिए इनमें से कोई भी एक, कोई भी एक क्वालिफिकेशन आपके पास है तो आप टीचर बन सकते हैं। अगर आप खुद अभी एक इलेवेंथ या फिर ट्वेल्थ क्लास के स्टूडेंट हैं और आपको फ्यूचर में pgt teacher बनना है किसी गवर्नमेंट स्कूल में, तो आपके पास यही क्वालिफिकेशन होनी चाहिए पोस्ट ग्रेजुएशन प्लस बीएड। और पोस्ट ग्रेजुएशन के बारे में मैंने आपको डिटेल में बता दिया कि अगर आप एमए करते हैं तो भी एलिजिबल होते हैं, एमएससी करते हैं तब भी एलिजिबल होते हैं। तो आप किसी भी तरीके का पोस्ट ग्रेजुएशन कर सकते हैं जिस सब्जेक्ट का आपको टीचर बनना है। इसमें भी आपको स्पेसिफिक सब्जेक्ट्स पढ़ाने होते हैं। तो अगर आपको कंप्यूटर साइंस का टीचर बनना है तो आपके पास बी टेक होना चाहिए, बीई होना चाहिए। इस तरीके से आपके पास अलग-अलग क्वालिफिकेशंस होने चाहिए अलग-अलग सब्जेक्ट के स्पेसिफिक टीचर बनने के लिए। और साथ में बीएड का होना तो ज़रूरी ही है, और अगर आपके पास बीएड नहीं है तो उसका भी मैंने आपको सॉल्यूशन बता दिया है। तो आइए इसके बाद हम देख लेते हैं कुछ सब्जेक्ट जो कि एक pgt टीचर्स के द्वारा पढ़ाए जाते हैं। तो यहाँ पर उन सब्जेक्ट के नाम दिए गए हैं: Hindi, English, physics, history, biology, commerce, geography, mathematics, economics और केमिस्ट्री। तो आपको जो भी सब्जेक्ट पसंद है आप उसी के pgt टीचर्स बन सकते हैं। तो I hope आपको तीनों लेवल समझ आ गया होगा, तीनों लेवल में क्या-क्या अंतर है।
पीआरटी टीचर्स कौन से होते हैं, pgt और टीजीटी टीचर्स कौन से होते हैं, सब आपको अब तक समझ आ गया होगा। अब हम बात कर लेते हैं कि एक Government Teacher बनने का पूरा प्रोसेस क्या होता है। जैसे कि सपोज़ आपके पास पीआरटी टीचर बनने के लिए जो भी क्वालिफिकेशन होनी चाहिए वो सब है, तो आप पीआरटी टीचर किस तरीके से बनेंगे। जब भी गवर्नमेंट स्कूल्स की टीचर की वैकेंसी निकलती है तो आप उस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। जब आप अप्लाई करेंगे तो उसके बाद आपको एक एग्ज़ाम भी देना होता है। हर एक स्कूल का वो अलग-अलग एग्ज़ाम होता है। उस एग्ज़ाम में दो चीज़ें होती हैं, एक तो रिटन टेस्ट होता है आपका, उसके बाद होता है आपका इंटरव्यू। और रिटन टेस्ट जो होता है उसका आप सिलेबस देख सकते हैं, हर एक स्कूल का अलग-अलग सिलेबस होता है, उस हिसाब से आप तैयारी कर सकते हैं उस रिटन टेस्ट की। इसके बाद होता है आपका इंटरव्यू। इंटरव्यू में आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज का आना ज़रूरी होता है, इसीलिए सारे ही जो भी लेवल्स हैं तीनों लेवल में हिंदी एंड इंग्लिश लैंग्वेज का आना ज़रूरी बताया गया है, क्योंकि इंटरव्यू में इस चीज़ का पता किया जाता है कि आपको हिंदी एंड इंग्लिश दोनों लैंग्वेज आते हैं या फिर नहीं। तो आपको इंटरव्यू और रिटन टेस्ट दोनों की ही तैयारी करनी होती है। और सेम ऐसा ही टीजीटी टीचर्स में भी होता है। अगर आप टीजीटी के लिए अप्लाई करते हैं तो पहले आपको रिटन टेस्ट देना होगा, उसके बाद होता है आपका इंटरव्यू। तो इस तरीके से आप एक Government Teacher बन सकते हैं। रिटन और इंटरव्यू दोनों में ही कुछ पासिंग मार्क्स होते हैं। अगर आप उन पासिंग मार्क्स को अचीव कर पाते हैं तब आप एक Government Teacher बन जाते हैं। तो ये है पूरा प्रोसेस एक Government Teacher बनने का। तो यदि आपको ये वीडियो ज़रा भी हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस कीजिएगा, जिससे आगे आने वाली सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिलते रहेंगे और आप हमारी सभी वीडियोस देख पाएंगे। Thank you so much for watching this video.